Hello guys, this is Vihaan. अगर अभी भी आपके staff nurse post code 933 के रिगार्डिंग Questions छूट रहे हैं, अगर अभी भी आपको लग रहा है कि आपकी आधी अधूरी प्रिपरेशंस हुई है, एग्जामिनर क्या आपके एग्जाम में Questions पुटअप करने वाला है, क्या लेवल रहने वाला है और कौन से Questions ऐसे हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी में अभी चल रहे हैं, दोस्तों सिंपली आप यहाँ पर व्हाट्सएप कर सकते हैं और उन सभी Questions को आप ले सकते हैं। कोर्सेज भी आप ज्वाइन कर सकते हैं प्रोफेशनल्स के अंडर। ऐसे प्रोफेशनल्स हैं जो सभी स्टेट्स के एंट्रेंसेस एग्जाम की प्रिपरेशंस करवाते हैं और इनका करवाया हुआ जो भी कोर्सेज हैं, जो भी Questions हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं और 100% आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं। सारी जानकारी आपको यहाँ पर व्हाट्सएप पे मिल जाएगी, क्योंकि यहाँ पर कुछ स्पेशल्स ऑफर भी चल रहे हैं पहले 500 स्टूडेंट्स के लिए। तो ऑफर्स क्या है, व्हाट्सएप आप कर लीजिए। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने रहेगा। An important landmark of the pelvis that determine the distance of the descent of the head is known as. देखिए यहाँ पर सिंपल सी बात है, एग्जामिनर क्या आपसे पूछ रहा है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट Questions है, हाईलाइट हुआ है टॉप 10 मैगजीन्स के साथ साथ और आपके एंट्रेंस एग्जाम में भी देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, Questions यहाँ पर सिंपल है कि एक लैंडमार्क के बारे में बताना है जो पेल्विस के लैंडमार्क का वर्क उसके बारे में बताता है। ठीक है, सिंपल से कहें अगर जो डिटरमाइन करता है जो भी फिटल स्टेशंस हेड है कौन सा लैंडमार्क होगा। ठीक है, बताइए, ऑप्शंस सामने है, ischial spines, ischial tuberosity, linea terminalis या फिर सैक्रम। बताइए दोस्तों, आपको मैं थोड़ा सा यहाँ पर क्लियर करवा देता हूँ थोड़ा सा स्ट्रक्चर्स के साथ, क्योंकि यहाँ पर सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सा पेल्विस का लैंडमार्क होगा जो फिटल एंगेजमेंट को दर्शाता है। ठीक है, पहले तो मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर क्लियर करवा देता हूँ। क्लियर है आपको? थोड़ा सा मैं यहाँ पर इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये एग्जामिनर Questions पूछेगा। ठीक है, अब ये जो पेल्विस है, ठीक है, आपका ये स्ट्रक्चर है पेल्विस का, ये जो बच्चे का हेड है, ठीक है, मान लीजिए बच्चे का हेड है, ठीक है, और ये आपके क्या है, इस्चियल स्पाइन्स हैं ये, ठीक है, ये आपके इस्चियल स्पाइन्स हो गए। ठीक है, ये क्लियर। अगर मान लो बच्चे का हेड 2 सेंटीमीटर ऊपर है यहाँ पर जैसे, ठीक है, तो ये किस में काउंट होगा, इसको हम काउंट करेंगे minus two centimetres, minus one centimetre, ठीक है, यानी कि इस्चियल स्पाइन से ऊपर की तरफ होगा, ठीक है, तो उसको हम माइनस में कैलकुलेट करेंगे और ये क्वेश्चन बन चुका है अभी। ठीक है, अगर इन इस्चियल स्पाइन से नीचे की तरफ होगा, ठीक है, तो उसको हम किस में काउंट करेंगे, प्लस में, ठीक है, जैसे कि प्लस वन, प्लस टू, ठीक है, सेंटीमीटर के हिसाब से ही काउंट होगा। क्लियर है? तो देखिए इसका बिल्कुल सही आंसर क्या होगा, राइट आंसर रहेगा ischial spines, option number A. Clear? Ischial spines डिटरमाइन करते हैं फीटल स्टेशंस को, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है, बिल्कुल मैंने आपको आसानी से यहाँ पर समझाने की कोशिश की है। लेकिन अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा Questions लेना चाहते हैं नर्सिंग के, जीके के या फिर टेस्ट, सिंपली यहाँ पर व्हाट्सएप कर लेना। जैसे कि मैंने अभी आपको कहा है कि 500 स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही एक स्पेशल ऑफर है, व्हाट्सएप व्हाट्सएप करके आप सारी जानकारी ले लीजिए। Questions आपका नहीं छूटेगा, ये प्रॉमिस है। 100% फर्स्ट अटेम्प्ट में ही आपका ये एग्जाम निकल जाएगा और गवर्नमेंट सीट आप हासिल करेंगे, ठीक है। और जितने भी एडवांटेज हैं फिर आप सरकार से ले सकते हैं। क्लियर? चलिए नेक्स्ट Questions के ऊपर चलेंगे। वेरी इंपॉर्टेंट Questions है ये, और आपको क्लियर है कि हम वही Questions इंक्लूड करते हैं जो भी टुडेज Questions हाईलाइट रहते हैं, लेकिन ऐसे बहुत सारे और भी Questions हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी में है। व्हाट्सएप आप कर लेना। चलिए यहाँ पर नेक्स्ट Questions को देखते हैं। Intrinsic factor is secreted by, देखिए यहाँ पर इंट्रिंसिक फैक्टर वो किससे सेक्रेटेड होता है? क्या ये चीफ सेल्स है, फंडिक सेल्स है, मास्ट सेल्स है या फिर ऑक्सिंटिक सेल्स हैं? बताइए। The right answer is option number D, यानी कि ऑक्सिंटिक सेल्स। दोस्तों ऑक्सिंटिक सेल्स को हम पेराइटल सेल्स के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। किसके नाम से जानते हैं? पेराइटल सेल्स के नाम से भी इनको जानते हैं। जो इंट्रिंसिक फैक्टर है उसको सीक्रेट करने का काम करते हैं। क्लियर है? इंपॉर्टेंट है, आपको आना चाहिए। क्लियर? चलिए नेक्स्ट Questions की तरफ चलेंगे और व्हाट्सएप करके आप सभी Questions ले सकते हैं। प्रोफेशनल्स के अंडर Questions आपका नहीं छूटेगा HPSSC post code 933 के लिए, ठीक है। वो सभी Questions आप एग्जाम हॉल में जाने से पहले पढ़ सकते हैं और आप एक अच्छी परफॉर्मेंस के साथ जाएंगे तो कहीं ना कहीं आपको 100% एडवांटेज यहाँ पर होने वाला है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे। When the drug is introduced in the bone marrow, this route is called. Very important question है ये। सिंपल सा यहाँ पर एग्जामिनर ये पूछ रहा है कि ड्रग को जब बोन मैरो के अंदर इंजेक्ट किया जाता है तो इस रूट को क्या नाम दिया जाता है, क्या नाम दिया जाता है? This route is called, या फिर उस, उस रूट को क्या नाम से जाना जाता है, ठीक है। Intrathecal, intraperitoneal, intramedullary, intra aortial, intra aortial, ठीक है। बताइए, ऑप्शंस आपके सामने है, जल्दी से क्विक थोड़ा सा थ्री सेकंड्स आपके सभी के पास रहते हैं क्योंकि आपका सोचना और सही आंसर होना यही इंपॉर्टेंट है। बताइए फ्रेंड्स, जब ड्रग को बोन मैरो के अंदर इंजेक्ट किया जाता है, ठीक है, तो उसे हम इंट्रा मेडुलरी के नाम से जानते हैं। ठीक है, किसके नाम से जानते हैं? इंट्रामेडुलरी के नाम से जानते हैं। Option number C is the right answer. अगर आपने सोचा था और सही हुआ तो वेल डन, आपकी प्रिपरेशंस बहुत अच्छी है। फ्रेंड्स, ऐसे और कौन कौन से Questions हैं जो मोस्ट हाईलाइटेड है, जो मोस्ट रिपीटेड है और जो मोस्ट प्रीवियस बेस्ड है और जो साथ साथ में हाईलाइट हो रहे हैं जितने भी एंट्रेंस एग्जाम हो रहे हैं। सिंपली आप यहाँ पर व्हाट्सएप कर लेना, कलेक्शंस आप ले सकते हैं नर्सिंग Questions के लिए भी, और जीके जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपके इस एग्जाम को क्लियर करवाने के लिए। और साथ में हमारी टीम आपसे टेस्ट भी लेती है हर एक दिन छोड़ के, जिसमें आप अपने ग्राफ भी चेक कर सकते हैं, टोटल मार्क्स, परसेंटेज, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट है किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए, क्योंकि एग्जाम है, सरकारी एग्जाम है, तो मेहनत तो करनी पड़ेगी और थोड़ा सा अगर आप ऑथेंटिक पैटर्न के साथ चलेंगे तो एग्जाम आपका निकल जाएगा। बाकी सारी आपकी यहाँ पर हेल्प हो जाएगी, व्हाट्सएप आप कर लेना। चलिए, और नेक्स्ट ऐसे कौन से Questions रहने वाले हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में रहेंगे, उनको भी हम डिस्कस करेंगे। जुड़े रहिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। तो इसी के साथ जय हिंद, जय हिमाचल।